श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। आप सभी को नवरात्र की बहुत ही हार्दिक शुभकामनाएं। <clears throat> कल रात मैंने एक वीडियो डाला था कि गृहस्थ काली पूजा कैसे करें, तो कुछ लोगों का मैसेज आया कि गुरुजी और जो हम साधक हैं वो कैसे करें, तो कुछ तो विशेष साधनाएं आप दीजिए। तो बहुत सोच समझ करके मैंने आप लोगों के लिए एक साधना चुना है जो मैं चाहता हूँ आप लोग करें। ये वो करें जिनके पास गुरु मंत्र है, ठीक है, या फिर जिनके पास सुरक्षा का मंत्र है। जिनके पास नहीं है वो एक बार बात कर ले मुझसे फोन पे करने से पहले। <clears throat> साधना बेताल काली की है। बेताल काली एक ऐसी साधना है जो कि सिर्फ अघोरियों के पास होती है, और अघोरी जो अघोर पथ में आगे बढ़ना, देखो अघोर औघड़ हम्म इन सब नाम में ना फंस करके इतना समझना चाहिए कि जो अघोर अवस्था को प्राप्त करना चाहता है शक्ति मार्ग से, वो अघोरी होता है। हायरार्की वाइज, डेफिनेशन वाइज औघड़ कुछ और होता है, अघोरी कुछ और होता है, लेकिन जो हम साधक वर्ग हैं जो कि संन्यास नहीं लेते हैं, जिनको आगे नहीं बढ़ना है उस हायरार्की में, उनके लिए अघोर मार्ग के जितने लोग हैं सब औघड़ अघोरी, जो नाम आप बुला लो। तो ये जो वेताल काली साधना है ये सिर्फ और सिर्फ हमारे जैसे साधकों के लिए है, ठीक है। ये गृहस्थ भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी साधना पूरे तरीके से मसान में होगी। क्या क्या चाहिए होगा आपको? आपको चाहिए होगा लकड़ी नौ दिन के लिए। आपको चाहिए होगा वो जो लकड़ियां होंगी उसमें एक मसान की लकड़ी होनी चाहिए जली हुई। इसके अलावा आपको हवन सामग्री चाहिए होगी, जो जिस ती, तीन, तीन चीज़ों से मैं हवन हमेशा बोलता हूँ करने, लौंग से, काले तिल से और गूगल से। इसका एक मिश्रण आप रख लीजिएगा। रोज आपको एक देसी मुर्गा लगेगा, ठीक है। और अंतिम दिन जब हवन होगा तो वो कलेजे से होगा, नौवें दिन। तो इतनी ही सामग्री आपको लगनी है। धूप दीप अगर आप देना चाहते हैं तो आप जला करके बैठ सकते हैं। करना क्या है आपको, मसान में चले जाइएगा, एक कोना पकड़ दीजिएगा। मतलब ऐसा मत करिएगा कि एकदम मतलब टीम टाम कर रहा है, एकदम बीच मसान में बैठ गए हैं और पूरा एकदम सबको दिखा रहे हैं कि देखो मैं अघोर साधना कर रहा हूँ। ये नहीं करना। इस साधना में बहुत ही नियम होता है, बहुत अलग से चुपके से बैठ के आप ये साधना कीजिएगा। आसन मत रखिएगा इसमें। <clears throat> काला वस्त्र पहनिएगा, काला धोती पहनिएगा, ऊपर मत पहनिएगा कुछ भी।
और बैठ जाइएगा अघोर काली का साधना करने के लिए। त्रिपुंड बनाइएगा, जो हवन होगा आपका उसके बीच में एक मसान का राख या लकड़ी कुछ रख दीजिएगा और उसके बाद जाप कीजिएगा। जैसे 108 जाप आपको रोज करना है, आप जाप करते रहेंगे और हर जाप के बाद आप आहुति देंगे, ठीक है। इसमें दशांश नहीं होता, जितना जाप आप करेंगे उतनी आहुति आपको देनी है। तो जाप किया, आहुति डाला, जाप किया, आहुति डाला, 108 जब जाप आपका हो जाएगा तो फिर आप मुर्गे की बलि देंगे, ठीक है। और मुर्गे की बलि कैसे दी जाती है? मुर्गे की बलि ऐसे नहीं दी जाती कि आप चाकू ले जाओ और उसके बाद उसको रेत रेत के मारो, ऐसा नहीं है। मुर्गे को दोनों हाथ से पकड़िएगा, सर को पकड़ करके धड़ से अलग कर दीजिएगा मरोड़ के, और उसके बाद मंत्र पढ़ के उसके सर को सीधे हवन कुंड में डालिएगा। और उसके बाद जो जब उसका धड़ शांत हो जाए तो धड़ को भी हवन कुंड में आपको डाल देना है। इसके बाद 3 बार आपको शराब से आहुति देनी है। इतना आपको कर देना है कि वो जो आपने बलि दिया है वो बचना नहीं चाहिए, वो पूरा का पूरा बलि आपका स्वाहा होना चाहिए, ठीक है। इतना आपने कर लिया। अब क्या करना होगा आपको, <clears throat> 9 दिन तक आपको यही प्रक्रिया करनी है। रात में 10:30 11 बजे शुरू कीजिए जाप। मंत्र छोटा है तो 15 मिनट लगेगा। एक चीज, आ, आप जैसे ही मसान घुसेंगे और जब तक आप मसान से निकलेंगे आप किसी से एक शब्द बात नहीं करेंगे, किसी को कुछ नहीं बोलना है, वहां मुंह नहीं खोलना है आपको। चुपचाप जाइए वहां पे अपना त्रिपुंड वाला ट्रायंगुलर हवन कुंड सजाइए, उसमें एक लकड़ी रखिए मसान की, आप उसको जलाइए, उसमें आप हवन करिए। अच्छा, एक चीज और है, हवन जलने के लिए भी महत्वपूर्ण और संकल्प के लिए भी महत्वपूर्ण। संकल्प जो है वो सूखे नारियल में करा करा कीजिए, उसमें हवन सामग्री भर के उसमें थोड़ा घी डाल दीजिए और उसमें थोड़ा कपूर डाल करके उसी पे संकल्प करके आप उसको हवन कुंड में डाल जला करके मतलब डाल दीजिए। पहले तो आप आहुति डालेंगे, आहुति डालने के बाद आप संकल्प डालेंगे और उसके बाद हवन शुरू करेंगे। तो मंत्र सुनिए, मैं 3 बार आपको मंत्र बताऊंगा, यही मंत्र अभी से 9 दिन तक आप लोग करिएगा। मंत्र क्या है? अहो बेताल काली महालक्ष्मी शारदीय नवचंडी कुकर्म हरती अघोर निशा हरे महामाया दिए धरे रात की पात अर्चन आज मेरो बचन स्फुरो नाथ की आन रचे सर्व सर्वभंग ओम फट स्वाहा। तो ये मंत्र का आपको 108 जाप के साथ आहुति करनी है। अहो बेताल काली महालक्ष्मी शारदीय नवचंडी कुकर्म हरती अघोर निशा हरे महामाया दिए धरे रात की पात अर्चन आज मेरा बचन स्फुरो नाथ की आन रचे सर्व सर्व भंग ओम फट स्वाहा।
अहो बेताल काली Mahakali शारदीय नवचंडी कुकर्म हरती अघोर निशा हरे महामाया दिए धरे रात की पात अर्चन आज मेरो बचन स्फुरे नाथ की आन रचे सर्व सर्वभंग ओम फट स्वाहा। तो ये मंत्र है, 108 जाप करके इसके साथ आप आहुति देंगे। और उसके बाद जो मैंने आपको बलि का विधान बताया, उस बलि के विधान को आप करेंगे। बलि के विधान को करने के बाद कारण देंगे, उसका चुपचाप उठ के वहां से चले जाएंगे। ठीक है, ये 9 दिन कीजिएगा। अंतिम दिन जब आप हवन करेंगे, मतलब जब पूजा करेंगे, जो 9वां दिन का पूजा होगा, उसमें एक तो प्रत्यक्षीकरण होता है, इसीलिए बंधन करके रखिएगा, डरिएगा मत। भगवती आए तो सीधे बोलिएगा कि माँ <clears throat> साथ में माँ के रूप में रहो, दूसरा कुछ मत बोलना, फंस जाओगे। और जो हवन सामग्री होती है उस दिन अलग होती है। उस दिन आपको कलेजे से 108 हवन करना होता है। उस दिन ये तिल वाला हवन नहीं करते हम लोग, कलेजे से 108 हवन करेंगे, उसके बाद बलि देंगे, उसके बाद कारण देंगे और उसके बाद आ जाएंगे। अनुभूतियाँ बहुत होंगी, डरने की बात नहीं है, मैं बैठा हूँ, सिर्फ मुझे बता करके आप लोग ये <clears throat> पूजा करिएगा। दूसरा विषय, मतलब इस साधना के बारे में मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। कुछ अगर डिटेल चाहिए हो तो व्हाट्सएप पे एक बार बात कीजिएगा मुझसे। एक जानकारी है जो कि बहुत ही सीमित लोगों को मिलनी चाहिए, वो जो साधक होंगे उनको बताऊंगा मैं, वो फ़ोन पे या व्हाट्सएप पे आप संपर्क करें। और अभी आज से नवरात्र शुरू है, बहुत लोगों ने बहुत साधना मुझसे लिया है, मतलब कुछ लोगों ने साधना लिया है, तो जिनने भी साधना लिया है, अगर कुछ बाकी है, कोई जानकारी चाहिए तो आज मुझसे आप ले लें। 12 बजे के बाद से, 12 बजे के बाद, क्योंकि अभी मैं पूजा में बैठूंगा 1.5-2 घंटे, उसके बाद फिर शाम में फिर मैं पूजा में बैठ जाऊंगा, तो 12 से 4 के बीच में जिनको भी मुझसे कोई भी जानकारी चाहिए, कोई साधना के विषय में जानना है, वो मुझसे फ़ोन पे बात कर लें। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी को आदेश आदेश, माँ भगवती आप लोगों की रक्षा करे, <clears throat> आप लोगों की साधना सफल करे। मुझसे बात करना है तो call me for app download कर लीजिए, उसमें रुद्रनाथ सर्च करिएगा तो आपको मेरा प्रोफाइल दिखेगा, आप उससे मुझसे कॉल करके बात कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे आप मुझसे बात कर सकते हैं अगर बहुत ही अर्जेंसी हो। बहुत अर्जेंसी नहीं हो तो कॉल मी फॉर ऐप से बात करिए। जो आउट ऑफ इंडिया के लोग हैं वो कॉल मी फॉर ऐप बात नहीं कर सकते उस पर, तो आप लोग व्हाट्सएप पे पहले मैसेज छोड़िए फिर कॉल किया कीजिए। आज के लिए इतना ही। आप सभी को आदेश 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 आदेश।